नमस्कार दोस्तों, वलकम बैक टियो ओन चैनल, वेल्द फर्स, काफी सारे सब्सक्राइबर्स के कॉमेश से हैं कि सर हम लोग अच्छे से इतनी मारजी निरख सकते हैं, हम लोग इतने स्टूडेंट हैं, हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं हैं, तो हम कैसे ऑप्शन बाइंग क कुछे से मांवंट से पैसे बना सकते हैं, तो दोस्तों, मैंने आज आपको एक स्ट्राइजी बताईए हैं, जिसमें कि आप सिर्फ 60 ृपिज, मातर 60 ृपय लगा करके जबरदस्त ट्रेड ले सकते हैं जिसमें कि आप पैसे को डबल कर सकते हैं मतलब 120 कर सकते हैं ट्रिपल कर सकते हैं 180 कर सकते हैं I am sure आपने ये वीडियो देखा होगा और अगर नहीं देखा है प्लीज जाएए इसको देखिए बहुत important वीडियो है ये पहला क्वेशन है रिज का उन्होंने का है डेली Q&A में सरहॉस PG H&H और पोक्र इंगांबल है और हैजीन बहुत ही अच्छा और शानदार स्टॉक है लेकिन इसका आपको हॉराइजन रखना पलेगा लॉंग टर्म का क्योंकि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इसको रखेंगे तो I don't think so you'll be able to do justice with your investment क्योंकि ये लो बीटा स्टॉक है और हाई वैल्योशन का स्टॉक है ज्यादा इनमें ट्रेडिनिंग होती नहीं है ज्यादा इसमें ऑपरेटर वाला कोई काम हिसापकी तकार में होता नहीं है so you'll have to invest and hold for long term and regarding correction of course you can expect some correction क्योंकि इस समय health, hygiene, health care already काफी ज्यादा आप मूव पहे you'll have to wait a bit in case if you want to do fresh buying for swing trading I have bought HDFC Life at 524 with G1 Finance 182 so I don't want to exit at loss देखो भाई ऐसा है बेपलब जब भी आपको कोई investment करना होता है आपको अपने stop loss को रखना चाहिए 10 में से आपके 8 trade आपके आपके अनुसार मूव करेंगे लेकिन उन में से 2 trade ऐसे होंगे जो कि आपके अनुसार मूव नहीं करेंगे तो आपको उन 2 trades के लिए आपको stop loss रखना होता है you have to be with it और कोई भी business करीए आप अगर आप मिल्क का business कर रहे है तो कई बाइर milk दूद फड़ी आता है कई बार आप cheese का business करते है या फिर पनीर का business करते है तो पनीर खराब हो जाती है मिठाई वाले दुकाने मिठाई खराब हो जाती है तो उसी प्रिकार से इस business में भी आपको कुछ stop loss रखना पड़ता है अगर आप stop loss नहीं रखेंगे तो ऐसा थोड़े नहीं होता है अगर आप oil and refinery के business में बात करते हैं जो आप Ambani जी की बात करते हैं उसमें daily, daily कितना kilo liters of fuel कितना kilo liters of fuel daily evaporate हो जाता है तो इसको भी क्या कहते हैं working losses हैं तो इतना आपको suffer करना पड़ाईगा तस में से 8 trade आपके favor में हो सकते हैं दो के लिए आपको stop loss रखना चाहिए इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि stop loss is very very important and this is a good signature of a good trading, good business, good investment तो please don't do that in future और अब कर लिया है तो मेरे साब से थोड़ा rise मिलेगा तब आप निकल लिजेगा क्योंकि अभी थोड़ा banking finance के लिए मामला थोड़ा गंभीर लग रहा है उज्जोल गुंबर, good evening sir, in 2014, SBI made bottom of 145.85, 2016, 148.85, in 2021, 49 तो मेरे साब से ये जो 2014 और 2016 वाला हिसाब किताब 2020 में नहीं है, मामला बहुत गंभीर है, तो इसलिए करपिया करके उन stocks में जिनमें की आपको लगता है value ही नहीं है, करपिया करके थोड़ा दूरी बना के रखें, especially SBI, PSU stock है, थोड़ा सा, you know, be careful. ओमकार कोले, सर आपका वीडियो अच्छा था, लेकिन हम सब new members को option selling order के बारे में बहुत problem आती है, order कैसे लगाते है, order लगाने का बहुत simple video मैंने already बनाया है, आप लोग जाकर के पूरे videos देखते नहीं है, आप लोग की बड़ी गलत बात है भाई, आप एक F&O की playlist है, उसक सारे videos को एक बार देखो, revise करो, re-revise करो, भाई देखो, किताब को एक बार पढ़ोगे उसका अलग मतलब निकलता है, जब उसको दूसरी बार पढ़ोगे उसका अलग मतलब निकलेगा, तीसरी बार पढ़ोगे उसका अलग मतलब निकलेगा, क्यों? क्योंकि आपका horizon चें तो ऐसेल कर रहा है तो बुलिश भासला इस इस चीज को मैंने आज के वीडियो में और चृचéo किए एलिज करके आज का वीडियो में रखना पड़ सकता है तो होड करके रखो इसलिए मैंने आज अपने बायर्स को यानो फ्रिश बाइंग के लिए जदा रिकमेंड नहीं किया था क्योंकि मुझे लग रहा है थोड़ा सा शायद विक्निस आ सकती है लेकिन आपने ले रखा है तो होड पो लॉंग तो इसलिंग कर रहे हैं तो आपको इसका 50% रखना पड़ेगा अगर आप सेलिंग कर रहे हैं और आप बाइंग कर रहे हैं तो सिर्फ प्रेमियम अमांट सब्सक्राइब तो सारे के सारे इंडेक्स एक साथ उपर जाने चाहिए बताया था कितने लोगों को याद है प्लीज कॉमेंट सेक्षिन मुझे बताईए अगर आपको याद नहीं है तो मेरा वह वीडियो इसको जाके देखिए अगर मार्केट बुलिश है तो सारे इंडे बाद नहीं आ रहा है तो डाउस थेयरी के वीडियो मत आता है वीडियो को मिस मत करना इट सब वेरी वेरी इंपॉर्टन वीडियो नजीब वाइज एशन पेंट बिगान तो रन अप भाई देखो एशन पेंट अभी भाग रहा है लेकिन अभी आपको लेना नहीं है इसको मेरी इमाने तो बाकि आपकी मर्जी है क्योंकि मैं तो ले नहीं रहा हूं अगर मैं नहीं ले रहा हूं तो मैं आपको नहीं सकता बाकि आपकी मर्जी है केकी आर्ट इंवेस्ट इंवेस्ट प्राइस फेल अरे रिलाइस को कितना भागा होगे भाई वाई इट इट इस जब जाने का समय यागा तम जाएगा लेकिन अभी थोड़ी निचला जाएगा पर नाइप बाउश बनाता है डीजल इंजेन प्रैम्यारली और डीजल इंजेन के समय उन आटो सेक्टर डीजल इंजेन इसे में हलत खराब है अल्दो उसको ये बात पता चल चुकी है कि इन सब सेग्मेंट में प्रॉब्लम आ सकती है इसलिए अपना आपको डेवर्सिफाय कर दिया है इन्टो इंट्रनेट फिंक्स इन्टो आर्टी एल्टी एट्लिजेंस एंड मनी अदर सेक्टर तो उसमें वो फ्यूचर में अच्छा परफॉर्म करेगा यहीं एज उफ नहीं इसको थोड़ा सा टागेट्स केट अचीवड इफ आई एंटर एट 915 आम नॉट शूर आई विल गेट प्रॉफिट और लॉस बिल्कुल सही कह रहे हैं आप देखो 930 930 से पहले अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो आप प्रो ट्रेडर होने चाहिए आपके अंदर दिन फास्ट एक्जिक्यूश बैइ स्टॉक्स क्या है मार्केट पे जायेंगे और उसके बाद ये जो पीरेड होगा ये वोगा 915 से 930 का time होगा उसके बाद ये retrace करेंगे तो ये होगा 930 से 945 का और 945 पर आपको पता चलेगा ये ऊपर जाएगा ये नीचे जाएगा तो आपको उन्ही stocks में नजर बना के रखने हैं सिर्फ इसके लिए चाहिए क्या 30 minutes का patience जो कि generally लोगों के अंदर नहीं होता है क्योंकि उनको लगता है मेरे को बस 5-10 minutes के अंदर पैसा मिले और मैं भाग यह हूँ तो ऐसा नहीं होता है अगर if you are a beginner if you are a beginner अगर आप fast trader है तो तुम बल्ले बल्ले starting 15 minutes में यह पैसे लेकर निकल जाओगे लेकिन उसको बनने के लिए आपको पहले तो patience रखना बोड़ेगा ना तो वाच स्टॉक का वीवाप कैसे चल रहा है अगर ऊपर निकल गया तो यह वाई अगर वीवाप के नीचे अगर यह वाई तो यह वाई तो यह वाई तो यह वाई वाई फोर 30 minutes विच आइनो थोड़ा सब बोरिंग होता है starting में बट अगर दसे अगर निकली होल निकल भी एवरेज मत करिये इनको बाउंस बैक पर एक्जिट कर जाएगा डोंट वोल्ट वरी लॉंग तर्म सब्सक्राइब क्या किया जाए 1650 लेवल टेच कर लेगा यूर वियू मैंने आपको बताया था इसके दो लेवल से वन इस 1850 टो 1865 जो कि उसने अच टुच किया और ऊपर भाग गया नमबर वान नमबर टू लेवल जो है वो है 1650 के आसपास का दर्वल दोस्तों यह आएगा कि नहीं आएगा यह में नहीं होता सकता लेकिन यह वह स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन है जो कि अगर आया तो काफी सब्सक्राइब आएगा तो वह आपने बोला भी है टिस टोल्ड यॉर वी ओन बजाज ओन फिसर्फ तू वाट 4100 बजाज फिसर्फ अच्छा स्टॉक है अच्छे रेट पे लेलिया है पिल्कुल रिलाक्स रहोब रतनेश डेली क्योंडेसर बाइल फॉर HDFC, HDFC बैंक, HDFC औ और यहां से कोई भी गिरावट आती है भाई खरीदने के महुप्या है यह सब नरुत्तम पंडा मिनमम कैश रुक्याड फॉर ऑप्शन ट्रेड में आपको बता दिया अगर आप सेल कर रहे हैं तो 50% आप अमाउंट ट्रेडड और आप ऑप्शन बायर है तो सिर्फ प्रीम तो फिर यूल विकम दी मास्टर अब दस तो उसके लिए आपको ट्रेंड लाइन के प्रैक्टिस करनी चाहिए इस बीए कार्ड का स्टॉक ने चाने 54 वीक का लोग बना दिया है क्या न्यूज आ गई इसमें सभी के सभी यह नो स्टॉक नीचे गिर रहे हैं इस्पेशली FII buy stocks at higher price as a price at which they sold is less than present if not then there's another crash bending मैं कब से कह रहा हूँ कोई एक YouTuber है जिसने की बोला है कि 2008 नहीं है बहुत तेज बाउंस बैगा तो उसको मैं कुछ बोलूंगा नहीं but I am telling you friends things are not as good please understand please be watchful please be stock specific सारे पैसों को लगा देने का मतलब नहीं है यह सब लोग ऐसे बोलते रहेंग आपको क्या करना है यह आपको सोचना है सुनो सबकी मेरी भी सुनो दो लोग की और सुनो लेकिन ज्यादा लोगों को सुनना भी नहीं होता है ज्यादा लोगों को सुनने से आप confused ही होते हो तो भाई आप समझ रहे हैं मेरी तरफ से मेरी तरफ से आप सबको सुनो लेकिन decision अपने हिसाब से लो तो यू आफ टो बी डिना यू आफ टो बी वॉच्फुल आई इन्वेस्टिट थर्टी शियर से टू तू टू टू ट्वेंटी थ्री इन एचिवल सिक्सिर्स एट अबट और थोड़े महंगे महंगे ले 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 लिए इतने सस्ते क्यों लिए किसने कहा था आप अबट को 16 490 पे लो हूँ सेट एंड वाई लग ऐसा क्या अबट में आ गया कि इतना जबर्दस्ती का बाइंग करे जा रहे हैं एक अबट को रिकमेंड गिया था 10-11,000 के लेवल उसके बाद से मैंने इसको बाइंग करने को कहा ही नहीं उसके बाद से मैं कहा है उसमें सिर्फ ट्रेडिंग करो और निकल जाओ अच्छा एक और यूट्यूबर है जिसने कि CPSC ETF को खरीदने हुए इसने की आर्केट को बोला है वाउंस बैक होएगा बहुत तेज होगा तो यह CPSC जिसने भी आपको रिकमेंड करा है I don't know who is that but this is a very very poor investment CPSC ETF मैं PSU से वैसे ही आप लोग को मना करता हूं और आप उसके ETF को लिए करके आपने उसका मिल्कुल बंच ले लिया है आप समझे एक को संभाल नहीं पार रही है गोर्मेंट आपने बंच खुद का लिया है अब 25,000 लगाया था बचा कितना ज़रा देखते है 18 बचा है 18 भी बहुत बच गया मैं तो सोच रहा हूं इससे भी आधा हो चुका होना चाहिए तो देख लो क्या करना है में तरफ से अब भारत बांड में जा रहे हो आप इस पैसे को जब राइज होता है उससे आप एक्जिट करिए कैश को हाथ में लेकिए और अच्छे ब्लूचिप ौप की स्टॉक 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 कैश करके ठोच स्टॉकट रहे हैं या नहीं गिरिए और अच्छी देख स्टॉटक को नहीं तो भी आप अच्छे अच्छे स्टॉक engaging मेरे साब से वह इस्टॉक्ष का कोद लिटे लिए जरूधा वाले स्मृति सौरव अगर आपके पास जरूधागा एकाउंट नहीं है तो फिर ऑफ कोर्स यूट इट ओपर नहीं है लिंक डिस्रिप्शन में है जरूधागा क्योंकि मैं यूज करता हूं इसलिए आप लोगों को बताता हूं सब्सक्राइब करें इंडिया दिन करें डिलाक्स का जो प्राइसिंग मेकैनिजम है वह बहुत ही चीपर बहुत अच्छा है उसके क्योंटी प्रोड़क्स लोगों को पसंद आते हैं ऑफ कोर्स जब कोई आएगा तो कॉंपेटिशन आएगा तो रिलाक्स भी ऐसा नहीं कि र रिलाक्स विल डू इस ओन बिट वह भी कॉंपेट करेंगा डोंट वरे आट सिक्स शेर्स ऑफ डी मार्ट इन मैं अकाउंट डी मार्ट का मैं समझ गया आपका क्वेश्चिन क्या है आपने स्क्वेर ऑफ किया होगा यह टी टू टी सिग्मेंट में चल रहा है जिसके करण मैं आको इसके से कंपा से डिलिवरी लेनी ही पड़ती है और अगर सेल निकल जाएगा Swing trade के लिए थोड़ा और suggestion Swing trade के लिए मैं आपको बताता हूं week में मैं आपको 2-3 stocks बता देता हूं पिछले इसी week में मैंने आपको 3 stocks बताया थे और अच्छा खासा मुनाफ़ा देगे गए है और approximately 2 दिन के अंदर 5-6% मुनाफ़ा देगे गए है तो ऐसे stock अगर एक हफते में 6% दे रहे हैं बढ़ गया है और कैची है जिन्दगी में SGFC Bank was 861 का आज के press conference के बाद बहुत नीचे गया क्यों लिया वो तो जा नहीं था It is understood क्योंकि RBI Governor साब आये हैं वो तो बोलेंगे ही कि भाई अभी recession हो सकता है because he is aware he is aware of the picture Sir आपका call market खुलते ही निकल जाता है entry करने का मौका नहीं मिलता कैसे fast entry or exit करूँ तो मैं आपको जो stock देता हूं उसमें तीन तरह के stocks होते है in fact 4 तरह के stock होते है एक होता है जो कि quick scalpers के लिए वो starting के five minutes में आपको hit हो जाएगा यह basically learning के लिए देता हूं आपको उसके बाद एक stock होता है जो कि आपका slow move करेगा एक stock है जो आपको दोनों side move करके दिखाएगा तो आपको समझना होता basically कि study करने के purpose से आपको stocks दी जा रहे है ताकि एक है जो बिलकुल एकदम से निकलेगा और सीधे straight away hit करेगा target को within five minutes तो आपको देखना है आपको कौन सा stock choose करना है और यह चारो stocks मिलते है golden diamond को बाकियों को मैं एक के दो ही द है हुआ है इस ट्रेट टू ट्रेड इफ आम नौट यहीं वह स्पेलिंग है ना तो टी टू टी का मतलब क्या होता है कि आपको उसकी compulsory delivery लेनी पड़ेगी है ना तो आपने आज ट्रेट किया तो उसके बाद जो सेकेंड टी प्लस टू है वो टी प्लस टू वाले दिन ही आ आपको डिलिवरी मिले की आपके डिमाट में तो उसके बाद ही आप उसको टी प्लस टू पर सेटल कर सकते हैं सेटल होने के बाद सेल कर सकते हैं तो आपको compulsory delivery लेनी पड़ेगी को लिए मतलब यह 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 विए बजाज फिनसर बजाज फिनस वेरी नाइस टॉक्स इफ वाटस अप नमबर डायमंड मेंबर के कम्यूनिटी सेक्शन में आपको दिखाए पढ़ने लगेगा आप जाकर के उसमें पिंक करिए यूग एड़न बावेश यूर विए शेर और शेर सो बांकिंग को लेकर करे मैं बहुत बुलिश हूं लेकिन अच्छे स्टॉक्स में लीडर के साथ रही है बाकिन को ट्रेड करिए ज़िस्टेड दें ऑके इंडेसिंट बैंक को अवोइड करो फिलहल के लिए थांक्यु फॉइड़ वाइटी बायर बैक का कॉंसेट समझ लो पहले बायर गा कॉंसेट का होता है बायर बैक मतलब होता है जो भी आप स्टॉक ले रहे हैं, जितने भी आपके पास stock आपके DMAT account में हो एक record date आपको दी जाएगी, उतने stocks बेसिकलिए आपको दी जाएगी कि यह stocks आपके account में होने चाहिए, DMAT account में, एक record date पे, तो उस record date पे अगर आपके पास 100 stock है, 100 stock, तो उसका acceptance का एक ratio आता है, कि आपके 100 में से कितने percent stock लिए जाएंगे, तो कभी आता है 20%, कभी आता है 50%, जो बहुत अच्छा होदा है, तो 50%, वहना 10%, कभी 15%, तो आप समय लिए जितने भी आपके पास stock हैं, सब्सक्राइब हैं, तो 100 में से कितने लिए जाएंगे, बाकी 75 आपके पास ही रह जाएंगे, तो अब आपको सोचना ह कि आपको इस 25% के gain के लिए आप ले रहे हैं क्या, और वैसे भी buyback होने के बास stock बहुत तीजी से crash करता है, तो मैं recommend आपको करूंगा, नहीं बाकी आपके मरजी है, तो कम से कम buyback के लिए, dividend के लिए stocks को नहीं खरीदना होता है, उनको trade करना होता है, तत पर SBI 8150 worth buying, I will not buy at least, very good, continue holding for long term, panic मत होना बीच में, what's your view on pie software, इसका में जे वीडियो बनाना है, मैं आपको बना के बताओंगा, तो फिर आपको अच्छे समझ में आएगा, हाना, what are the advantages and disadvantages, मैं सबको अच्छे से बताओंगा, आपको अच्छे सम्झाओंगा, हाना, what are the advantages and disadvantages, मैं सबको अच्छे से sectors and how many stocks like 10 or more, अगर आपके पास 5 लाग है, 7 लाग है, तो आप उपर भी जा सकते हो, 5 लाग है मतलब यह नहीं कि 10 stocks ही है, 2-3 stocks extra भी जा सकते हो, लेकिन 10 stocks में आपके पास management आसान होता है, आप उनके trades को देख सकते हो, उनके option chain को पढ़ सकते हो, उनके results को monitor कर सकते हो, उससे ज दूरोधा मैं CNC में buy किया है, अगर मुझे उसी दिन sell करना है, तो कर सकते हो, मैं तो सारे trades CNC पे ही buy करता हूँ, I buy all trades in CNC only, ताकि अगर buy chance, buy chance मुझे उसको 325 पे भी sell करना है, तो भी मैं उसको 329 पे भी sell करना है, तो भी मैं कर सकता हूँ, क्योंगि उस CNC में ले रखा है, को 10-15 मिन पहले वो cancel कर देता है, इसलिए मैं हमेशा CNC पे ही buying करता हूँ, Sir, is GFC buy on 1509, is it good or not, very nice, continue holding for long time, Gaurav, Sir, can you tell me when in fees dividend will be created, इसका record date थोड़ा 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 थोड़ हवुशक, सुरवड़े, first user ji, congratulations, I have 45% loss in mutual fund, what to do, any advice, 45% तक भी बैठे होगे हो, बता हो कमाल है, और by chance अगर loss हो गया है, तो mutual fund का नाम लिखना चाहिए, तो मैं आपको बताता है, कौन से mutual funds है, तो कल के दिन मुझे बताना, which all mutual funds you had invested, then I will be able to give you advice, कि क्या करना है, तो दोस्तों, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है, तो चैनल को subscribe कर सकते हैं, अपने वीडियो, इस वीडियो को share कर सकते हैं, otherwise कोई question कोई रह जाता है, तो next day, that is tomorrow's, educational वीडियो होगा, उसमें अपने question जाली का सारे pick up होगे, thank you so much friends for watching, and bye bye for now.